Hello friends, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Yournewdirection में। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की, जिसमें पुनर्मूल्यांकन के द्वारा जो चार हज़ार सात सौ तैंतीस अभ्यर्थी पास हुए हैं और उनके आवेदन, ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं एक मार्च से पाँच मार्च तक। उसके बाद सात मार्च को उनकी काउंसलिंग है और आठ मार्च को उनको ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। अब इसमें बात यह चल रही है कि बहुत सारे अभ्यर्थियों के कमेंट आ रहे हैं Yournewdirection आपके अपने चैनल पर कि सर मेरा जाति प्रमाण पत्र ऐसा है, निवास प्रमाण पत्र ऐसा है, वैसा है, ये सब चीज़ें कब तक माना जाएगा, कब तक का नहीं माना जाएगा, क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, इस तरह के बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में हम इसी चीज़ पर चर्चा करने वाले हैं, इसी चीज़ पे मैं आज आपको सारी अपडेट देने वाला हूँ। तो इससे पहले आपको करना क्या है साथियों कि मैं जो आपको अपडेट दे रहा हूँ ये मुझे पता चले कि हाँ आप मेरे द्वारा जो अपडेट दी जा रही है ये आपको पसंद आई है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले साथियों ये करना है कि वीडियो को यार लाइक करो। पहले आप लोग लाइक करिए वीडियो को, जिससे मुझे ये पता सके कि हाँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई है। तो लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको इसी तरह की हर तरह की अपडेट, हर भर्ती से संबंधित नई नई अपडेट इस चैनल के माध्यम से लगातार दी जाती रहती है। तो चलिए आज हम इस पर बात करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कुछ अभ्यर्थियों के कमेंट ऐसे आए कि सर आ, मेरी वाइफ का इस भर्ती में सिलेक्शन हुआ है पुनर्मूल्यांकन के द्वारा उसमें, और उनका जो जाति प्रमाण पत्र है या निवास प्रमाण पत्र है वो उसमें उनके पिताजी का नाम है और मैं उसमें अपने नाम से बनवाऊं या पिताजी के नाम से लगा दूं, इस तरह के बहुत सारे कमेंट आते हैं। तो पहले हम इस प्रश्नों के आपको उत्तर दे देता हूं कि देखिए, सबसे पहले अड़सठ हज़ार पाँच सौ जो शिक्षक भर्ती थी इसमें आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा, शुरू में सबने किया था तो आपने भी किया होगा। तो जब आपने किया था तो वहाँ पर एक ऑप्शन, एक लाइन आती है फिल करने के लिए, हस्बैंड का नाम या पिता का नाम। तो वहाँ पर अगर आपने हस्बैंड का नाम दे दिया है अगर, तो आपका हस्बैंड के नाम का ही आ, कर, मतलब कि जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र जो होता है वो लगाना उचित रहेगा। अगर आपने अपने पिता का नाम ही दे रखा है, उसके बाद आपकी शादी हो गई, तो आपका पिता के नाम से ही दोनों प्रमाण पत्र बने होंगे, तो आप वही लगाइए, उसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, ठीक है। और वैसे भी अगर शादी हो गई है उसके बाद भी अगर आप पिता के नाम का प्रमाण पत्र लगा रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, वो मान लिया जाता है, क्योंकि वो आपका जाति है, उसमें पिता का नाम है, केवल आपसे मतलब होता है, ठीक है। और निवास प्रमाण पत्र में भी यही संबंधित होता है। अब इस प्रश्न का उत्तर मैंने आपको दे दिया। अगर इसके बाद भी अगर आपको कोई भी मतलब कंफ्यूजन हो रहा है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।
अब बात करते हैं हम जाति प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र की वैलिडिटी के बारे में। देखिए, सबसे ज़्यादा कि अभी तक जो पुराने अभ्यर्थी सेलेक्ट हुए थे, उनकी जो काउंसलिंग हुई थी, उनके अनुसार जो अपडेट ये है कि ज़्यादातर जगहों पर, ज़्यादातर ज़िलों में जो काउंसलिंग हुई थी तो वहाँ पर जो अधिकारी लगे हुए थे वो ज़्यादातर यही कहते हैं कि मुझे तीन महीने करंट का ही जाति और निवास प्रमाण पत्र चाहिए। ठीक है, यानी कि आप अभी करवा रहे हैं, मान लीजिए मार्च में काउंसलिंग करवा रहे हैं तो बहुत ज़्यादा दिसंबर तक का वो मांगेंगे। कई जगह, सब जगह मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन कई जगह वो लोग यही डिमांड करते हैं कि हमको ऐसा ही चाहिए। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। फ़िलहाल जो जाति और निवास है उसकी वैलिडिटी बहुत ज़्यादा ही है। और सबसे बड़ी बात, अगर जाति और निवास आप देखे होंगे कि ऑनलाइन इसका प्रमाण पत्र वेरिफिकेशन होता है, जाति और निवास का ऑनलाइन वेरिफिकेशन एक लेटर निकलता है, किसी भी कैफ़े में आप जा सकते हैं, वहाँ से निकलवा सकते हैं या आप खुद भी चेक कर सकते हैं। अगर दो जाति और निवास का आपका ऑनलाइन वेरिफिकेशन लेटर निकल रहा है साइट से जाकर, तो आपका वह मान्य है और आप उसको लगा सकते हैं, वो आपका वैलिड है। ठीक है, अगर वेरिफिकेशन लेटर नहीं निकल रहा है तब आपका वो वैलिड नहीं माना जाता है, क्योंकि जब तक वो ऑनलाइन साइट पर अपडेट है तब का वो, तब तक वो आपका प्रमाण पत्र सही माना जाता है। ठीक है, तो सब देखिए, अब जब आप काउंसलिंग करवाने जाएंगे तो आप ये याद रखिएगा कि जो जाति का प्रमाण पत्र है ओरिजिनल और उसकी फ़ोटोकॉपी आप लेकर जाएंगे, बिल्कुल निवास है उसका ओरिजिनल और फोटोकॉपी लेकर जाएंगे आप, ये आपको कंफर्म है। यहाँ पर सबसे बड़ी बात एक ये याद रखिएगा, जाति और निवास दोनों का ऑनलाइन वेरिफिकेशन एक लेटर होता है, किसी भी कैफ़े में जाएंगे तो वो निकाल देगा, वो निकलवा कर जरूर जाइएगा। ठीक है, वो निकलवा कर जरूर जाइएगा, क्योंकि पिछली बार भी कई बीएसए ऑफिस में ये मांग भी लिया गया था, वो ज़रूरी भी है और उससे आपका यह प्रूफ भी होता है कि आपका ये अभी वैलिड है और साइट पर अभी तक अपडेट भी है, तो उससे आपका एक मजबूती भी हो जाती है। लेकिन ज़्यादातर अभ्यर्थी कोशिश करें कि मान लीजिए ये 2018 की भर्ती थी तो 2018 का ही जाति निवास अगर है तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि कहीं-कहीं पर प्रॉब्लम करते हैं बीएसए ऑफिस में, तो फिर उसमें परेशानी होती है, यहाँ वहाँ भागना, ये सब चीज़ें। ठीक है, तो अगर 2018 का बना हुआ है तो ज़्यादा अच्छी बात है, उससे ज़्यादा पुराना आप ना यूज़ करिए, क्योंकि बहुत अभ्यर्थियों को 2011 का बना है, 12 का बना है, 13 का बना है, तो वो सब मत आप उपयोग में लाइए। उस उन प्रमाण पत्रों को जो नए बनवाए हैं आपने वो आप उपयोग में लाइए। दूसरी बात यह भी याद रखिए, अगर बाई चांस मान लीजिए आपके पास नहीं भी है या नहीं शो हो रहा है तो आप काउंसलिंग करवा लीजिएगा पुराना सर्टिफिकेट लगा कर, और उसके बाद आपको पर्याप्त समय दे दिया जाएगा आगे उसका नया प्रमाण पत्र जमा करने के लिए। तो उस समय के बाद आप उस प्रमाण पत्र को जमा कर सकते हैं, आपको समय दिया जाता है। ज़्यादातर जगह में ये समय आपको मिल जाता है कि सर ये आप बाद में जमा करवा दीजिएगा, ठीक है, या ज्वाइनिंग के समय जमा करवा दीजिएगा या बाद में जमा करवा दीजिएगा, ये समय आपको दे दिया जाता है। तो ये कुछ चीज़ें थी। अब मेरे हिसाब से आपको सारे आपके प्रश्नों के उत्तर लगभग मिल गए होंगे कि जाति और निवास कब तक वैलिड होना चाहिए, कैसे इसको कंफर्म करें, किस प्रकार से, ये सब चीज़ें मैंने आपको लगभग लगभग क्लियर कर दी हैं, ठीक है। अगर इसके बाद भी आपके मन में कोई और सवाल है, कोई और प्रश्न है, तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, आपको उसका तुरंत रिप्लाई कर दिया जाएगा और आपको उसका उत्तर मिल जाएगा और आप वहाँ से समझ जाएंगे और ज़्यादा अच्छे से, ठीक है। और साथियों, इसका जो आपको सर्टिफिकेट जो ले जाने हैं, कैसे ले जाने, क्या ले जाने हैं, उसका भी आपको जल्द ही वीडियो इस चैनल के माध्यम से दे दिया जाएगा और उसमें आप पूरी चीज़ें समझ लीजिएगा, ठीक है। तो आज का इस वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर करिएगा अपने साथियों के साथ। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर इसी तरह के नई नई अपडेट आपको इस चैनल में लगातार देखने को मिलती रहती है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक सभी साथियों को जय हिंद।